चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं … अब हम लोग… नोटूट कैसे स्राथ होता हूँ उन चीजों को नजरा संदूथ देख लेते हैं नोटूट पैट कैसे स्टाथ होता है — नोटूट र चाठ करनेक लिए सबसे पहले स्टार्ट ब्टन पर जाइए उसके बाद आप इस के अंदर में जो start menu के अंदर में नोडपेट तो यहां से दिखाई दे रहा है अगर आपका लिट पैड यहां से खुल सकते हैं अगर यहां नहीं दिखाई दे तो मेली तो जो टढ़ जहां रहता है वहां से आप उसके बाद आपको जाना होगा और उसके बाद आपको नामका अपसान तरह उसके लिब करना होगा जैसे क्लिक करेंगे यह नोट पैड को विंडो का हम लोग परिचे जान चुके हैं बारी बारे से इसके हर एक अपसान के सबसे पहले हमें दिया हुए नियू के नाम से के अंदर में आपको यहां पर निव आप्सन का दिया हुआ इसका क्या यूज्छ है आइजी गोदепर एकव hm एक copy पर लिखने के बाद, एक page पर लिखने के बाद, एक copy पर लिखने के बाद, वो क्या करता है, जीत करने लगता है, कि अब हम इस पर नहीं लिखेंगे, मुझे दूसरा copy चाहिए, बच्पन में अक्सर हम लोग भी साथ की होंगे, आप लोग भी की होंगे, उस condition में क्या हो भूद भी अगर मैं चाहता हूँ कि इस पर काम ना करें, दूसरे copy पर दूसरे notepad के file पर काम करेंगे, उस condition में क्या करेंगे, फाइल के अंदर में जाएंगे, और new name का option है, उस पर click करेंगे, जैसे click करेंगे, तो हम लोग को एक नया file, एक नया copy आजागा, लेकिन उसके पूछेगा ये, क्या आप इस file को save करना चाहते हैं, do you want to save changes, save करना चाहते हैं, तो save कर लिजे, नहीं करना चाहते तो नहीं, तो अभी हम लोग सेखेंगे, इसलिए हम अभी don save पर click करते हैं, clear है, तो हम लोग को फिर से एक नया phrase page मिल गया, एक फिर से नया phrase file मिल गया, इसक कुछ भी काम करना है, वो कर सकते हैं, clear है मेरी बात, आगे बढ़ते हैं, अगला option है, वो है आपका open करना, open को बताने से पहले, मैं save को बताना चाहूंगा, save कैसे किया था, तो save करने के लिए क्या करेंगे हम लोग, कि file में जाएंगे, save करेंगे, लेकिन save करने से पहले पोज मैंने लिखते हैं, यहाँ पर, ideal computer डुम रहा हो, मैंने यहाँ पर type कर लिया, ideal computer डुम रहा हो, मैंने यहाँ पर type कर लिया, अब मुझे इसको save करना है, तो इसके लिए क्या करेंगे, फाइल में जाते हैं, उसके बाद से नाम का option दिखाई दे रहा है, इस पर जाते है उसके बाद हम क्या करेंगे अब सेफ करते सब हम लोगों को दो बातों का ख्याल लखना होता है पहले बात कि मुझे इसको कहां सेफ करना है और दूसरी बात कि किस नाम से सेव करना है कहां सेव करना है मिन्स जैसे आप डेक्स्टॉपर सेव कर सकते हैं डाउनलोड के अंदर में सेव कर सकते हैं डॉकुमेंट के अंदर में सेव कर सकते हैं यह सेव करने वाले जगे होते हैं जिसके वारे ममने किछी दिनों में पढ़ा हुआ है इसके अलावा computer के अंदर में जो computer नाम का folder होता उसके अंदर में local list C में save कर सकते हैं D में save कर सकते हैं E में save कर सकते हैं अगर आपके computer में F नाम का drive है तो उसमें भी save कर सकते हैं तो यह जो है ना वे location है वे जगह है जहां पे save किया जाता है suppose हम इसको डी के अंदर में डी ड्राइब के अंदर में सेव करते हैं डी ड्राइब पर हम डबल क्लिक किये और डी ड्राइब के अंदर में हम जाते हैं और हम एक फाइल का नाम कोई ले लेते हैं जैसे OS नाम का एक फाइल है OS किस नाम से 2 मैं से कर लिता हूं इसको मैं प्रोजक्ट वन वहां दिखाई के नम से से कर लिया अच्छा सेव करने के बाद पहली बात कि कहा से गरना है तो मैं डी में से history मैं और किसके अंदर में तो OS online image नामुक एक फोरडर किस नाम से से चिया तो प्रोजेक्ट 2 के नाम से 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 किया और सबसेंति में आपको करना यह है तो आपका बटन पर क्लिक करना जैसे क्लिक कर देंगे तो यह आपका से हो गया अति हम परोजय क्लिक कुछोंडर कर लिया और यहां पर डिखाई दे रही हैं हमारा फोजेक्ट 2 का नाम से इस Richtung के नाम तो यह हो जाएक हमारा सेफ करने का तरीक्ता है वापस हम फिर से आते हैं नोट पैट के अंदर में और यह जो लिखा हूँ इसको हम डिलेट कर देते हैं और file के अंदर में आते हैं तो अभी हम लोग नूद का option का मतलब जान चुके Save का मतलब जान चुके अब हम देखेंगे open का open का मतलब क्या होता? open क्या करता है? save से जो हमने save किया हुआ file को, जिस जगा पे save किया हुआ है उसी जगह पर, उसी जगह पर से ये उस file को open करने का काम करता है, यानि वापस उस file के अंदर मुझे काम करना है, तो हम क्या करेंगे, open name caption पर जाएंगे, open पर जाते हैं, लोकल डिस डी के अंदर में सेव किया था लोकल डिस डी के अंदर में किस नाम से किस फोल्डर के अंदर में तो लोकल डिस डी के अंदर में वेस नाम वेस ऑनलाइन नाम का एक फोल्डर था इसको हमने डबल क्लिक कर लिया उसके बाद प्रोजेक्ट टू नाम मैंने दिया था क्लिक करते हैं से यह होगा पता चलेगा कि आपने इस फाइल को कहां से चलेगा यह पता चलेगा जब देखिए एक चुटी से बात बताने से पहले जैसे मैंने आइडिल कम्पूर्ट दुम्राओ लिखा यहां पर इसके अंदर मैंने एक और सब्द जोड़ देते हैं सेंटर अब मैं इसको फिर से सेव करना चाहूंगा तो फाइल के अंदर पर जाएंगे से पर क्लिक करते हैं तो कुछ भी हुआ नहीं कुछ पता नहीं चला लेकिन वहीं अगर हम चाहेंगे उस लोकेशन को देखना कि कहां पर यह से हो रहा है उसके लिए सेव हैस का इसके माल करें लोकेशन करेंगे सेव हैस पर क्लिक किये यह हमारा बता रहा है कि नियू वॉल्यूम डी यानि लोकल डिस्टी के अंदर में वेस ऑनलाइन इमेश के नाम से आपका यह प्रोजेक्ट टू के नाम से से है यह तो पता चल गया कि इस नाम से से एक्ट्वाली में से वाइस का कि लोकस में चैंज करेंटा हूं जगा में बदलता हूं सेम चीज़ें घू लोकल डिसकी दके अंदर में भी प्रोजेक्ट टू के नाम से है और उसी चीज़्ों को मैं चाहता हूं दूसरी जगह पर project 3 के नाम से रखूं तो desktop पर मैंने desktop location चुन लिए और file का नाम दिए project 3 उसके बाद save करते हैं इसके बाद वापस इसको close करते हैं और desktop पर आके देखते हैं क्या देख रहा है desktop पर project 3 नाम से यहां पर आया हुआ अब इसको अगर आप open करना चाहें तो इस पर double click करिए और जैसी open करेंगे तो दिखाई देगा कि project 3 के नाम से आपका यह जो desktop पर से हुआ वापस हम आते हैं desktop पर तो कर लिए वापस हम आते हैं computer के अंदर में और local disk D के अंदर में आते हैं और OS के अंदर में जो हमारा से क्या होता पहले से वह देख लेते कि वह है कि ने वह भी है project 2 के नाम से क्लिए मेरी बात यानि किसी भी जाते हैं तो आपको आपको फाइनली सामने सामने दिखाई देता है लेकिन इसमें बहुँतरा चीज सामने दिखाई ने दिखाई ने देता है इसलिए थोड़ी से लोगों को समझने में दिक्कत होते हैं इसलिए मैं कुछ बातों को इसमें बताता हूं जैसे इसमें तीन अप्शन है जिसको आप अभी समा सकते हैं आराम से size option नाम का है एक आपका orientation नाम का option है और एक margin नाम का option है जो किसी भी चीज़ों को प्रिंट निकालने लिए हम लोग जो यूज करते हैं अ Christmas करें आप लोg को मिल हुआ जो में अ आप लोगों को मिला हुआ है इसके अलावा हो गया अगर मुझे लेटर साइज का लेना होगा तो लेटर साइज का इसके अलावा यहां से सुन लिए कि कितना हमारा मैटर का कितना साइज का मैटर उसके सबस्क्राइब लेते हैं इसके अलावा अगर आप इसको पोर्टेट है और अगर आप इसका मार्गी जो है यही मार्गी जो धिक्ताीते रहा है कर दो होता है वहां से लिखावट ऋपकी STE प्रिंट करेंगे तो इसका पता चलेगा अब जैसे किया तो यहां पर प्रिंट करेंगे तो इसका पता चलेगा अगला अप्से अपका करने करने क कि तोरान की बात है आधान सबसे पहले आपको करना यह होगा कि आप disproportion में जाते हैं और पाकी होते हैं slas to इसमें जो है आपको दिखाई दे रहा है यह प्रिंटर कर लिए है कर नाम आपके नम पहले से दिखाई ये तब आपके प्रिंटर नहीं होगा तो आप को प्रिंटर ख़ीदेंगे उस प्रिंटर के अंदर में कैसे मिलता है यह फिर आप पेस सॉफ़एब को लेके और अपने डाली। इंस् very समय करेंगे तुह द्रूंद नमब्र औरम यहांपर दिखाई देने लग मुझे दस लोग लिए निकलना तो इतना करेंगे और उसके बाद नाम के अप्शन पर क्लिक करेंगे यह हमारे प्रिंटर के अंदर में कमांड चला जाएगा और पेज हमारा निकलना सुरू हो जाएगा एह उसको कर देता हूं आगे बढ़ते हैं ओर अगला अपम फ से बाहर निकलना चाहते हैं इसका इससी क्लिक करेंगे तो बहार आजाए यह तरीक यह इस लिए इसका उस्थे जाता है पने से इसका briefing खोट क्लिर है मेरी बाद तो यह रहा है यहां तक